राजिस्थान के अलवर में मॉब लिंचिंग मामले में अब तक साथ आरोपियों को गिरफतार किया गया है परिवार वालों की मांग है कि मॉब लिंचिंग की धाराओं में केस दर्ज किया जाए अलवर में मॉब लिंचिंग साथ आरोपी गिरफतार इलाके में तनाव बरकरार राजिस्थान में अलवर के गोबिंद गड़ में चिरंजी लाल हत्यकान के विरोध में परिवार बालो रिस्थाने लोगों ने मंगलवार को दिन भर रोट जाम रखा साथ ही बजार भी बंद रहे पुलस ने इस मामले में साथ लोगों को पकड़ा है जिन में से असद खान, सयूब, सहूर, तलीम, कासम, पोला, बिक्रम खान को इस्तिमाल की गई इस कॉर्पयो गाड़ी समित ग्रफतार किया है सभी आरोपी अलवर सदर के उलहेडी गाउं के निवासी है जिन बढ़ चल रहे प्रदाशन में इस मामले को मौब लिंचिंग की धाराओं के तहर दर्श करने की माम की गई है चंदन उगाएंगे तो चोर आएंगे, बेच नहीं सकते ये सोच कर आप चिंतित हो क्या? अगर 130 करोड में चंदन उगाने वाले आपको सिखाएं तो तो देरी क्यूं? फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड करें वहीं कॉंग्रस ने कहा कि इस पर आजनीती नहीं होनी चाहिए बल्कि सभी को मिलकर ऐसी घटनाओं को रोकना चाहिए ये कहना नाकाफी है कि बाकी राज्यों ऐसा होता है किसी राज्य में, किसी गाउं में, किसी शेहर में किसी दलेत, आदिवासी, गरीब, पिछले, कोई भी रखती हो, जो असाय हो, उसके साथ अगर ऐसा होता है तो उसको जीरो टॉलरेंस करनी पड़ेगी गौड तलाबे की रामगड के गोबिंद कर थानच शेत्र के चिरंजी लाल सैनी पर काई गाड़ियों में भरकर आए करीब 15 से 20 लोगों ने हमला कर दिया था जिससे चिरंजी लाल को गंभीर चोट आई थी इलाज के लिए जैपूर रैफूर किया गया था जहां इलाज के दरान 15 गस को चिरंजी लाल की मौथ हो गई दरसल सुबा सौच के लिए घर से निकले चिरंजी लाल सैनी को चोर समझकर काई गाड़ें में भरकर आए करीब 15-20 लोगों ने हमला कर दिया था ग्योरे रिपोर्ट जी मीडिया चंदन उगाएंगे तो चोर आएंगे बेच नहीं सकते यह सोच कर आप चिंतित हो क्या अगर 130 करोड में चंदन उगाने वाले आपको सिखाएं तो तो देरी क्यूं फ्रीडम है आपको अभी डाउनलोड करें